अब डाउटनट पे आपको मिले गए कलास 6 से लेकर आई आई टी जाई तक मैद के साथ साथ कलास 10 और 12 के फिजिक्स केमेस्ट्री और बैलोजी के सभी सवालों का जबाब डाउटनट अप्लिकेशन से किसी भी कोचन का फोटो खीचे और तुरंथ पाए वीडियो सोलूशन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बक्स में दिया गया है हेलो दोस्तों एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का मैठ एन मैजिक टिप्स योटूब चानल में दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालम हुआ कि एक बिज्ञान का मोडर सेट का हम पहले वीडियो अप्लोड किये थे जिसमें एक से लेकर 20 तक का भी और आपजेटिव कोशन का सॉलूचन जो आपके मैठी एक्जाम के लिए कर आपके इम्पोटिन्ट है तो जो भी इते इस बार मैठी का एक्जामि को क्ये मां क में दिखेगा इस साथ अभी करिया करती है तो पहला है सोना लेड सिल्व और और डी में पोटेसियम तो आप से पता दी कोच्छन में भी इसका क्या सही जवाब होगा आप जल्दी से वीडियो के नीचे चले जाए और कमेंट रॉक्स में इसका इंसर लिख सकती है उसके वाद में इस तभी सब्सक्राइब कोच्छन नमर 21 के लिए आपको मेटी में भी चार अप्षन मिलेंगे जैसे यहां पर मिल रहे हैं तो आप से पतादे कोफ़नाय की बात करें तो इसका 1686 के बिल्कुर राइट टेंसर हो जाएगा उसके बाद में अगला कोच्छन ने कोच्छन नमर 22 की 25 यह एक आधातू है उसके बाद में कुछ में तेज को देख लीजिए कुछ मतेश द्राइब के लिए का ही इंपोटेंट है कि हेक्सेन का रसाइनिक सूत्र क्या होता है तो आपको मैं रसाइनिक आपको पढ़ाओंगा कार्वनिक रसाइन का जो चेप्टर है वह मैं आश् प्रोपेन नूटेन ब्यूक्टेन यह सब क्या होते हैं यह सब प्रोपेन की बात करें ही कि में आप अब तो कुछ आप से पूछ रहा है कि हैं का रसायन इक सूत्र क्या होगा तो चारफ्सर मिला है C6H14 और B में दियागे C5H12 और C में दियागे C3H8 और D में दियागे C2H6 आप चीज बता देए जो हिक्सीन का रसाइनिक सूतर होता है वह होता है C6H14 ठीक है तो अगला कुछन है हमारा कोछन मार्च चाववेश की निमलिखित में कौन सहसनियोजी योगिक है यहां पे चार योगिक के नाम दिया गया है इसमें आपको बतलाना है कि कौन ऐसा योगिक है जो सहसनियोजी है तो आप से बता देए कोछन मार्च 24 का राइट टेंसर आपका आपसन यह हो जाएगा जिसको हम मीथेन भी बोलते हैं तो आपको बोला जाएगा कि C4 को क्या बोलते हैं तो मी निए भी आपको याद करने लेना होगा तो यह यह क्या है यह एक सहसनियोजी योगिक है इसके बाद में कोचनवर 25 दिया गए है आवळत सार्णी में धातू ये किस और इस्तित होती है और जो जो धातू होती है तो पहला चनली ला है बाइयोर दाइयोर मध्यमें और डीमें सभी अस्थानों पर तो आप से पता दें कोचनवर 25 का राइटर सरापकर आप सथान सी हो पर्मानु संख्यापद में कुछन में 27 को देख लिए पर्माद में 27 के लिए आरवी दीद्रे लिए दव्क्राइब लगव कर से सभी तो आप से बजाएं तो फ्लाजमाद में लाल रक्त कोशिकाएं नाफ कोशिकाएं और रक्त पर्माद कोशिकाएं अगर 28 दिया गया है रख्थ चाप रख्त-दाव मापने वाले यंतर कूआ कहते हैं अगर रख्थचाप या रख्थदाव जिसको जो यंतर से मा पा जाता है उसे क्या कहा यता है तो आख उसके पताती है उसका यह हो जाएगा यानि यह सफैगो मेनी मेटर द्वारा रख्ट चांप या रख्ट दाप मापाज जता है ठीक है तो कोशन का राइट एंसर आपका आपका आपसन यह हो जाएगा उसके बाद में फ्रेंट्स अगला कोशन को देख लेती हैं कोशन में 29 दिया गया है कि मृत जी इसका राइट एंसर आपका आपसन यह हो जाएगा यानि कोशिया के बाहर मृत जीवी पोशन में भोजन का पाचन होता है उसके बाद में जो अगला कुश्चिन हमारा कुश्चिन मरतीश की जिस हार्मोन की कारण पतिया अधिक समय तक हरी रहती है या ताजी रहती है वो क साइटोकाइनीन हर्मोन और डी में एथीलीन हर्मोन तो आपसे बता दें को जो तीस में को देख लेते हैं और कोश्चिन में इकमेठी की जाम में बहुत दार पूछा गया है तो कुश्य में इकदी 70 आप से पूछा है है कि हामारे सरीर में बिभीन जैवी कार्यों का निरं रसायनों द्वारा तंत्रीका एवं रसायनों के द्वारा और डी में इन में से कोई नहीं त्वाव से बता दे कोचिन में 31 का बिल्कुल राइटेंस आपका अफसन C हो जाएका ये तंत्रीका के रसायनों तंत्रीका और असायन दुनों के द्वारा हमारे सदीने विभीन जैवी काज होते हैं उसके बाद में कोचन मेर 32 को देख लिए वहुखंडन द्वारा जनन किसमे होता है तो पहला अपसर मिला है इस्ट में बी में प्लाजमोडियम में सी में दिया गए लिष्वानिया में और डी में इन में से कोई नहीं तो आपसे पता दे कोचन में 32 का भी राइटेंसर आपका प्लाजमोडियम हो जाएगा इन मेटी 2019 में भी अबजेक्टिम में कोचन पूछा गया था कि वहुखंडन द्वारा जनन किसमे होता है तो आपको निम्लिखित जीवों में किसमे अलेंगिक जनन मुकुलन विधी के द्वारा होता है तो पहला से मिला है लेसमानिया में बी में प्लाजमोडियम में सी में इस्ट और डी में अमीबा में तो आप से बता दें जो कोचन में 33 का बिल्कु राइट ग्रेंसर होगा आपका अपस प्लाज से कोचन हैं गॡहन का कि अपराणी है तो मिला है मॉराख का भी में दिया क्या है एक काई नोडर माटा और सी ने कोर् Cool प्रो कार डेर cloth प्रोटेंटा और डी में अनि लीडा तो आप से बताते कोचन नम्र लेकिन घोंगा की समुदाय का प्राणी है यह पुछा जा सकता है तो यह आपको लिखेगा मुलस्का का इसके बाद में जो कुछने 35 दिया गए है मेंडल के परियोग में ती क्या दर साता है या प्रभावी लक्षन या अप्रभावी लक्षन तो कुछने 35 के लिए चार अप्षन आप सभी के लिए बोड़े स्कीन पे मौझूद हैं और आप से बता दे कि मेंडल ने मटर के जो प पौधों के संक्रन किराके उन्हें F1 और F2 पीडी बिख्षित किया था तो उससे क्या उसने क्या दर्स आया तो पहला आपसे मिला है प्रभावी लक्षन बौनापन आप प्रभावी लक्षन तो आपसे बता दे कि मेंडल व्यानिक ने जो मौटर पौधह का प्रयोग किया था उससे बी और सी बिल्कुर राइटे से मिलता है बी में बोनापन हुआ और आ प्रभायू लक्षन उससे दर्शाया गया ठीक है तो चलिए अगला कुशन को देख लेते हैं कुशन में 36 दिया गए मैंडल ने अपने अन dimensional की परयोग है तो ऑभी मैं इसी का बात कर रहा था कि मैंडल ने अपने अनवन सी की परयोग है तो कि पोध का उप्योग किया था तो पहला छुशन म्हिला है घुलाब बी में गुल्दाव दी सी में दिया गए सधारन मटक और दी में निम तो अभी आप सभी को मैं इसका इंसर बता भी दिया हूँ कि मेंडल बग्यानिक ने अपने अन्वन कावरण में नहीं हो सकता है तो पहले मिला है प्लास्टिक सुखे पत्ते मृत जीव और डी में भोजन तो आप से बता दें कोशन नमर जो 37 का राइट एंसर होगा हमारा वह होगा आपकावसन ए यानि प्लास्टिक ठीक है तो चलिए कोशन में 38 को देख लेते हैं कि ओजोन प शीपर में उसके बाद में जो अगला कोशन है मारा कोशन में 49 कि भौम जल क्या है ठीक है भौम जल क्या है तो चरफसन मिल दिया जा चुका है और आप से बता दें भौम जल एक आपका अपसन सी में मौजूद है भू सता के नीचे चट्टानों और मिटी के रंद्रों में पाए जाने वाला जल है जिसे हम भौम जल कहते हैं उसके बाद में वीडियो का लास्ट कोशन में 40 दिया गया है कि जयोबी वीरता में विशीष्ट अस्थल है जयोबी वीरता में स्रमुंद्र शहर गाउं और डी में वनताब से बता दें कोशन का आपका वन हो जाएगा त आपके मेठी एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है तो उमीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंदा होगा पसंदा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ इसाथ अपने दोस्तों में वाटसप गूरूप में शेयर कीजिए और जो भी इस्ट्रेंट चानल पे न होगा अगले वीडियो में नहीं भी आई कोचिन के साथ तता के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्याएं